जय हिंद दोस्तों, मैं गुफरान अंसारी, आप सभी का हमारा चैनल में स्वागत है। गाइस चलिए आज हम जानने वाले हैं भिन्न का जोड़, भिन्न का गुना और भिन्न का भाग, यानी तीनों इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं और बहुत ही हाई लेवल यानी बेहतर तरीके से बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखो। हाँ, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो आप तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। वीडियो आप इस वीडियो को देखने के बाद आपका भिन्न का जोड़ कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस हमारे पास सबसे पहले ये पहला नंबर सवाल आ चुका है जो कि भिन्न का जोड़ है। गाइस इसमें हमको करना क्या होता है, आप यहाँ से भिन्न का जोड़ और घटा दोनों सीख सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पर जनरली ये समझो, ये भिन्न का जोड़ यानी कि बट्टा में है, ये आपका बट्टा में है, ये बट्टा में है, यानी एक बट्टा दो, दो बट्टा तीन और एक बट्टा चार, ये आपका तीनों क्या है जोड़ के रूप में है। तो सबसे पहले गाइस क्या होता है, आपको नीचे जो हर है इसका एलसीएम करना होता है, यानी लघुत्तम समावर्तक करना होता है, यानी कि एलसीएम करना होता है। तो आपका चार तीन दो है, तो इसका हमको क्या करना है, एलसीएम करना है। तो हम यहाँ लिखते हैं चार दो सॉरी तीन और दो, इसका जब एलसीएम करेंगे तो हम दो से पहले भाग लगाएंगे। जब दो से भाग लगाएंगे तो दो दूना चार, तीन का तीन हो गया और उसके बाद ये एक एकम एक। अब ये कटने वाला है नहीं गाइस, तो हम क्या करेंगे जनरली इसको हम गुना कर देंगे। तो क्या आ जाएगा, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, मतलब एक को हम लिख, लिखते नहीं हैं तो हमारा इतना आ जाएगा। अब दो गुना चार और चार को तीन से गुना करेंगे तो चार तीन कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। कितना होगा गाइस, बारह हो जाएगा। तो हम जनरली गाइस यहाँ पर क्या करेंगे, एल सी एम बारह कर देंगे, ये एल सी एम हम बारह कर देंगे। अब गाइस यहाँ से इम्पोर्टेंट आपको ध्यान ये रखना है, सबसे महत्वपूर्ण पार्ट यहीं पर है, आपको यहीं पर समझना है। गाइस करना क्या है, आप यहाँ पर चार देख रहे हो और यहाँ बारह देख रहे हो, तो चार को बारह से भाग करो, सॉरी बारह को चार से भाग करो, यानी कि चार का टेबल पर हो, चार एकम चार, चार दूना आठ, चार तीन बारह, कितना बार में, तीन बार में कटा, तो लिखेंगे तीन और गुना इसके ऊपर में जस्ट क्या है, एक है, अगर दो रहता दो देते, दस रहता दस देते, यानी ऊपर में जो भी होता वही हम उतार देते। पहले इसको इसको भाग करना है, जो भी भागफल आएगा लिखना है और गुना करना है, उसके बाद ऊपर में जो है उसको लिख दो, ठीक है। फिर प्लस का प्लस करो। अब उसके बाद गाइस तीन को फिर जिस रीत से इसको भाग किए थे ना, इसी प्रकार तीन से इसको भाग करेंगे। जब तीन से बारह को भाग करेंगे तो तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन तीन नौ, तीन छः को बारह, कितना बार में, चार बार में भागफल चार आ गया। तो चार गुना इसके ऊपर में क्या है, दो है, तो दो लिखेंगे, फिर प्लस। अब गाइस यहाँ दो है और बारह से भाग लगाओ, दो कम दो, दो से जब भाग लगाएंगे तो दो छः बारह, कितना बार में, छः बार में जाएगा। तो हम लिखेंगे गाइस छः और गुना ऊपर क्या है, एक है, तो हमको एक लिखना है, ठीक है, इतना हो जाएगा। अब गाइस गुना कर लो इसको, तीन गुना एक, तीन एकम तीन हो जाएगा, फिर प्लस चार दूना आठ हो जाएगा, फिर प्लस छः एकम छः हो गया। अब बट्टा कितना है? बारह। अब इसको जोड़ेंगे, तीनों को जोड़ेंगे तो ग्यारह और सॉरी तीन और आठ ग्यारह, और ग्यारह और छः कितना हो जाएगा? सत्रह हो जाएगा। तो सत्रह बट्टा बारह, ये आपका आंसर हो गया जोड़ के अनुसार। अगर गाइस इसी जगह मेरा माइनस होता, मान लो यहाँ पर माइनस है तो यहाँ हम माइनस डालते हैं। अब माइनस डालने का मतलब क्या, जहाँ जोड़ रहे हैं वहाँ पर हम घटा देंगे केवल, बस इतना ही है गाइस, ठीक है। तो चलो अब दो नंबर सवाल पर आते हैं, गुना पढ़ते हैं। गाइस दो नंबर सवाल आ चुका है जो कि गुना है, और इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, ऊपर से नीचे को काटना है। क्या करना है गाइस, ऊपर से नीचे को काटना। बस ये ध्यान रखो कि ऊपर से नीचे को काटना है। यदि इतना आपको समझ में आ जाता है तो बस आप ये सॉल्व आराम से कर पाएंगे। तो गाइस जैसे मान लो क्या ये छः नीचे है और ये छः ऊपर है, तो क्या दोनों कट सकता है ना, तो काटो, दोनों काट दो, ठीक है। अब उसके बाद देखो काट कर कुछ कटता है क्या, अब नहीं कट रहा है, कहीं कोई नहीं कट रहा है। तो डायरेक्ट हम क्या करेंगे, हम गुना कर देंगे, पाँच गुना तीन फिर बटा दो गुना सात। तो अब पाँच दिए कितना हो जाएगा इस पंद्रह, और बटा सात गुना दो, सात गुना चौदह हो जाएगा। ये आंसर हो गया इसका। चलो एक आध और सवाल देख लेते हैं। जैसे मान लो हमारा अगला सवाल होगा छः बटा तीन गुना आठ बटा चार गुना नौ बटा चौबीस। हमारा ये दूसरा मतलब अगला सवाल है। अब गाइस इस सवाल में आप देख सकते हो गुना है, बस ऊपर नीचे हमको काटना है। तो ऊपर नीचे किस प्रकार काटेंगे हम, ऐसे काट सकते हैं। यहाँ कितना है गाइस, चार है, तो चार एकम चार और ये चार दूना आठ, दो बार में कट गया, ठीक है गाइस। अब क्या करना है गाइस, अब काटो इसको, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, दो बार में कट गया ये, ठीक है गाइस। अब उसके बाद गाइस फिर से हम क्या करेंगे, दो से काटेंगे, दो एकम दो, बारह दूना चौबीस, फिर दो से काटेंगे, दो दूना चार, ए, दो, सॉरी दो एकम दो और छः दूना बारह, छः आ जाएगा। अब इसको इसको काटते हैं, तीन तिया नौ और तीन दूना छः, तो हमारा ऊपर कुछ बचा क्या, ऊपर कुछ नहीं बचा, सॉरी यहाँ तीन बचा है, तो हम लिखेंगे तीन और बट्टा नीचे क्या बचा है, दो बचा है, तो दो, तीन बटा दो हमारा यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये गुना का प्रोसेस है, गुना भी समझ में आ गया। अब गाइस हम क्या करते हैं, भाग की ओर बढ़ते हैं, भाग को सीखते हैं। गाइस ये सवाल आप देख रहे हैं दोनों तरफ भिन्न है और बीच में आपका भाग का चिन्ह है, अर्थात ये भिन्न का भाग हो गया। तो गाइस इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको भाग को सॉल्व इस तरह नहीं किया जाता है, डायरेक्ट पहले भाग को आप गुना में चेंज करो। पहले भाग को क्या करना है, गुना में चेंज करना है। तो हम क्या करेंगे गाइस, चार बटा दो और गुना भाग को हमको गुना में चेंज करना है तो गुना हो गया। अब ये क्या होता है, जैसे ही भाग से गुना में चेंज हुआ तो ये ऊपर चला जाएगा और ये नीचे आ जाएगा, अर्थात हमारा क्या हो जाएगा, आठ बट्टा कितना हो जाएगा गाइस, आठ बट्टा बारह हो जाएगा, यानी कि एक दूसरे से बदल जाएगा, ये आठ बट्टा बारह आंसर ये मतलब हो जाएगा। अब इसको आप काट सकते हो, काटो, काटेंगे क्या, चार एकम चार, चार तीन बारह, तीन आ गया। अब उसके बाद इसको काटेंगे हम चार ए, दो, ए, दो एकम दो और चार दूना आठ, तो ऊपर में क्या आ गया, चार और बटा तीन, तो ये हमारा चार बटा तीन आ गया। अब गाइस हम क्या करते हैं, एक और सवाल लेते हैं और उसको सॉल्व करके आपको दिखाते हैं। अब ये एक वाला था है ना, अब हम दो वाला लेते हैं, दो यानी कि पाँच बटा छः भागा आठ बटा बारह, उसके बाद फिर भागा हो जाएगा छः बटा बारह। ये हमारा गाइस भाग है और ये एक जगह भाग नहीं है, दो जगह है गाइस। इसी में अगर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कैसे होगा, यानी कि पाँच बटा छः भागा आठ बटा बारह भागा छः बटा बारह है। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप क्या करो, आप एक एक करके भाग को बदलो, यानी कि इस भाग को बदलेंगे पहले, उसके बाद इस भाग को बदलेंगे। तो पहले इसको बदलते हैं गाइस, क्या हो जाएगा पाँच बटा छः, फिर क्या करेंगे इसको भाग रहने देंगे और ये आठ बटा बारह, फिर जैसे ही भाग से गुना में आएगा, जैसे ये भाग से गुना में आएगा तो ये आपस में बदल जाएगा, जैसे बोले थे हम क्या होगा, बदल जाएगा, तो क्या हो जाएगा बारह बटा छः हो जाएगा। ठीक है इस अब क्या करना है, अब तो ये तो कॉन्सेप्ट जानते हो, सबसे पहले हमको क्या करना है, भाग करना है, फिर गुना, फिर जोड़ और फिर घटा करना है। ये प्रोसेस हमेशा आपको याद रखना है, इस तरह से करना है। तो गाइस इसमें गुना और गुना और भाग है, तो पहले भाग की पहले गुना, तो पहले भाग करेंगे हम, बाद में गुना करेंगे। तो हम क्या करेंगे गाइस, पाँच बटा छः, इसको जैसे ही गुना में चेंज करेंगे तो इसके साइड में यानी इसके बाद में जो भी संख्या है वो पलट जाएगा, इसके अंदर जो भी संख्या है वो क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, यानी ये पलट जाएगा, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा क्या आठ, सॉरी यहाँ हो जाएगा बारह बट्टा आठ, यानी ये पलट गया और ये भी पलट जाएगा, और ये पलट कर क्या हो जाएगा गाइस, ये हो जाएगा आपका छः बट्टा बारह, इस तरह से बनेगा। ठीक है, यानी कि ये दोनों पलट जाएगा। ठीक, अब इसको काटो, ये बारह और बारह कट जाएगा। ठीक है गाइस, बारह बारह कट चुका है। अब गाइस ये छः और छः भी कट चुका है, बच क्या गया पाँच बटा आठ, तो ये पाँच बटा आठ, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, क्योंकि एक एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है और मेहनत का फल आप वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके ही दे सकते हो। तो मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.